प्रिय भैया बहनों, मैं उपस्थित हूँ कक्षा आठ की हिंदी का कालांश लेकर के। आज हम इसका पाठ चार पढ़ने जा रहे हैं, जिसका नाम है दीवानों की हस्ती। इसके लेखक हैं भगवती चरण वर्मा, जिनका जन्म 30 अगस्त 1903 को हुआ और उनकी मृत्यु 5 अक्टूबर 1981 को हुई। तो पाठ का नाम है दीवानों की हस्ती। ये पाठ चार है। ये आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, आपकी पुस्तक का ये पाठ है। तो ये जो लेखक ने पाठ लिखा है भगवती चरण वर्मा जी ने, दीवानों की हस्ती, तो ये स्वतंत्रता से पूर्व का पाठ है, जिसमें लेखक जो स्वतंत्रता सेनानी थे उनके बारे में ये पाठ लिखा है। तो वो आज़ादी के दीवाने थे। दीवाने का मतलब होता है कि किसी किसी भी वस्तु को पाने की जो लगन हो जाती है, उसकी लगन के पीछे जो व्यक्ति व्यक्ति की मनोदशा हो जाती है, उसको दीवाना कहते हैं। तो दीवानों की हस्ती हस्ती का मतलब होता है अस्तित्व, मनुष्य का जो अस्तित्व होता है। तो इस पाठ में लेखक ने ये बताया है कि स्वतंत्रता से पूर्व जब यहाँ पर ब्रिटिश शासन था तो उनके अत्याचारों के खिलाफ स्वतंत्रता सेनानियों ने बहुत सारे अत्याचार सहन कर कर के भी आज़ादी को प्राप्त करने के लिए संघर्ष किया। तो वो जो आज़ादी के सैनिक होते थे वो किस प्रकार के होते थे, उनकी मनोदशा कैसी होती थी, ऐसा इस पाठ में वर्णन किया गया है। तो आइए आज हम इसको पढ़ना शुरू करते हैं। तो इसकी ये पहली चार पंक्तियाँ हैं। हम दीवानों की क्या हस्ती है, आज यहाँ कल वहाँ चले, मस्ती का आलम साथ चला, हम धूल उड़ाते जहाँ चले। तो कवि कह रहा है कि वो जो आज़ादी के सैनिक हैं वो ये कह रहे हैं कि इस महान देश के सामने हमारा कुछ अस्तित्व नहीं है, क्योंकि ये देश बहुत महान है और उसके सामने हमारी जान की, यानी कि हमारी मनुष्य, हम हम जो सैनिक हैं आज़ादी प्राप्त करने के लिए, हमारा कोई अस्तित्व नहीं है, हमारी कोई हस्ती नहीं है।
और हम जो सैनिक हैं, हमें चलना है और हम आज यहाँ और कल वहाँ, और हमें, क्योंकि हमें ये नहीं पता कि हमें आज यहाँ हैं तो हम कल कहाँ होंगे, लेकिन हमें ये पता है कि हमें एक लक्ष्य की ओर चलना है और हमारा लक्ष्य क्या है? देश को आज़ादी दिलाना। और मस्ती का आलम साथ चला, हम धूल उड़ाते जहाँ चले। तो सैनिक कहते हैं कि हम जिधर भी जाते हैं हमारे साथ पूरा संसार यानी कि पूरे भारतवर्ष के लोग हमारे साथ हो जाते हैं। आलम मतलब संसार या दुनिया कह सकते हैं। तो जो भारत के लोग हैं वो भी हमारे साथ हो जाते हैं। हम जिधर भी जाते हैं लोग हमारे साथ हो जाते हैं। अगली चार पंक्तियाँ हैं, आए बनकर उल्लास अभी, आँसू बनकर बह चले अभी, सब कहते ही रह गए अरे तुम कैसे आए कहाँ चले। तो लेखक कहता है कि आज़ादी के जो सैनिक हैं वो जब अपने प्रियजनों को मिलने आते हैं परिवार में, तो परिवार में खुशियाँ छा जाती हैं। उल्लास मतलब खुशियाँ। और जैसे ही वो घर पहुँचते हैं तो पीछे से उनको वापस बुलाने का बुलावा आ जाता है, तो उसी समय वे वापस भी लौट जाते हैं। इसलिए जो सगे संबंधी होते हैं, परिवारजन परिवारजन होते हैं, उनके आँखों में आँसू बह जाते हैं कि अभी अभी तो आए थे और अभी वापस भी जाना पड़ रहा है। तो सभी जो लोग होते हैं वो क्या कहते हैं, सभी कहते ही रह गए अरे तुम कैसे आए कहाँ चले। तो सभी जो लोग होते हैं उनके चाहने वाले, तो वो कहते हैं कि अभी अभी तो आप आए थे और अभी आप वापस भी कैसे चल पड़े। अगली पंक्तियाँ, किस ओर चले यह मत पूछो, चलना है बस इसलिए चले, जग से उसका कुछ लिए चले, जग को अपना कुछ दिए चले। अगली पंक्तियों में लेखक कहता है कि वो जो आज़ादी के सैनिक हैं, आज़ादी के मतवाले हैं, जो दीवाने हैं आज़ादी के, वो किस ओर चले यह मत पूछो। तो वो जो सैनिक हैं वो ये ये कहते हैं कि हमें ये मत पूछो कि हम किस दिशा में जा रहे हैं, बस हमें तो ये पता है कि हमें चलना है और चलना किस लिए है, लक्ष्य प्राप्त करने के लिए। जग से उसका कुछ लिए चले। तो वो सैनिक हैं वो कह रहे हैं कि हम जो भारत देश के लोग हैं हम उनकी आशाएँ अपेक्षाएँ लेके जा रहे हैं, क्योंकि सभी देशवासी क्या चाहते हैं कि हमारा देश आज़ाद हो और जग को अपना कुछ दिए चले, और हम अपने अनुभव, हम अपने सुख दुख लोगों से बांट करके उनको अपनी भावनाएँ दे के जा रहे हैं।
अगली पंक्ति है, दो बात कही, दो बात सुनी, कुछ हंसे और फिर कुछ रोए, छक कर सुख दुख के घूंटों को हम एक भाव से पिए चले। इन पंक्तियों में लेखक कहता है कि जब हम लोगों से मिलते हैं, वो जो आज़ादी के दीवाने हैं वो कह रहे हैं कि जब हम लोगों से कहते हैं तो हम उनकी बात सुनते हैं और अपने मन की बात भी कहते हैं और कुछ हंसे फिर कुछ रोए, तो हमारी बातें सुन करके कुछ लोग खुश होते हैं, लेकिन कुछ लोगों को दुख भी होता है। और छक कर सुख दुख के घूंटों को, छक कर मतलब मन भर के, जी भर करके, हाँ, जो सुख दुख होते हैं उनको हम एक दूसरे से बांटते हैं। और हम आज़ादी के लिए बहुत सारे दुखों को भी सहने के सहने के लिए तैयार हैं। हमारे लिए सुख दुख एक जैसा ही है, सैनिक के लिए सुख दुख एक जैसा ही होता है। हम एक भाव से पिए चले और हमें सुख दुख की एक सी भावना ही महसूस होती है और हम अपने लक्ष्य की ओर बढ़ते जा रहे हैं। अगली चार पंक्तियाँ हैं। हम भिखमंगों की दुनिया में सब छंद लुटाकर प्यार चले, हम एक निशानी सी उर पर ले असफलता का भार चले। तो इन पंक्तियों में लेखक जो है वो आज़ादी के दीवानों के माध्यम से इस दुनिया को भिख मंगे, भिख मंगे मतलब जो भिक्षा मांगते हैं ना, जो भिखारी होते हैं, ऐसे मान लो। तो हम भिखमंगों की दुनिया में, तो उन्होंने क्या कहा है, दुनिया को भिखमंगा कहा है, स्वच्छंद लुटाकर प्याल चले। तो लेखक कहता है कि जब हम दुनिया का ये स्वभाव है कि वो कुछ ना कुछ मांगती रहती है, लोग दूसरे से मांगना मांगना चाहती है, दूसरों से कुछ लेना चाहती है, पर जो सैनिक होते हैं, आज़ादी के मतवाले होते हैं, वो तो सबको प्यार लुटा के जाते हैं, सबको प्यार लुटाते हैं, वो कुछ ना कुछ मतलब दे कर के जाते हैं देश को। हम एक निशानी सी उर पर, तो वो सैनिक कहते हैं कि ये हम एक निशानी सी उर पर, हमारे मन पर एक बोझ है, उर मतलब हृदय, हमारे हृदय पर एक बोझ है, एक बोझ कौन सा है, ले असफलता का भार चले। हमारे जीवन पर एक असफलता है। कौन सी असफलता है कि हम इतनी कोशिश करने के बाद भी देश को स्वाधीन नहीं कर पा रहे, ये हमारे हृदय पर एक भार है। अगली पंक्तियों में, अब अपना है और पराया क्या, आबाद रहे रुकने वाले, हम स्वयं बंधे थे और स्वयं हम अपने बंधन तोड़ चले।
तो अंतिम चार पंक्तियों में लेखक कहता है कि जो आज़ादी के मतवाले हैं, वो कहते हैं हमारे लिए तो सब अपने हैं, सभी अपने हैं और हमारे लिए कोई भी पराया नहीं है। और हम तो अपने देश के लिए अपने जीवन को बलिदान कर रहे हैं, आबाद रहे रुकने वाले। और हमारा जो देश है और यहाँ पे जो रहने वाले लोग हैं, वो बड़ी खुशी से रहें और देश स्वतंत्र हो जाए, हम यही चाहते हैं। और जो आज़ादी के दीवाने हैं, वो कहते हैं कि हम स्वयं बंधे थे और स्वयं हम अपने बंधन तोड़ चले। वो कहने लगे कि हम अपनी इच्छा से ही इस रास्ते पे चले थे कि हमें देश को आज़ादी दिलानी है, हम आज़ादी के मतवाले बने थे और हम अपने देश के लिए अपना सर्वस्व अर्पण करके जा रहे हैं और हम अपनी इच्छा से ही इसमें आए थे, इस बंधन में आए थे और हम अपने प्राण न्यौछावर करके हम अपने बंधन को तोड़ करके जा रहे हैं। इस प्रकार भगवती चरण जी की ये कविता दीवानों की हस्ती पूरी हो गई। और आज हम इसके जो आप तीन प्रश्न ये स्क्रीन पे देख रहे हैं, कविता से कवि ने अपने आने को उल्लास और जाने को आँसू बनकर बह जाना क्यों कहा है। दूसरा है, भिखमंगों की दुनिया में बेरोक प्यार लुटाने वाले कवि ऐसा क्यों कहता है कि वह अपने हृदय पर असफलता का एक निशान भार की तरह लेकर जा रहा है? क्या वह निराश है या प्रसन्न है? तीसरा प्रश्न है, कविता में ऐसी कौन सी बात है जो आपको सबसे अच्छी लगी? तो इन तीनों प्रश्नों के उत्तर मैं इस वीडियो के साथ आपको पीडीएफ भेज रहा हूँ। आप सबको वो तीन प्रश्न करने हैं। शेष प्रश्न हम अगले कालांश में करेंगे। जय हिंद, जय भारत।